नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दो दिवसीय दौरे पर रविवार शाम को गोरखपुर पहुंचेंगे, जहां पर शाम को साढ़े चार बजे से साढ़े छह बजे तक कई कार्यक्रमों में हिस्सा बोलेंगे। आपको बता दें कि पहले बाबा गंभीरनाथ प्रेक्षागृह में आयोजित अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के प्रांत सम्मेलन में भाग लेंगे और इसके साथ ही महंत दिग्विजय नाथ पार्क में आयोजित कार्यक्रम में 955 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। इसके बाद विकास भवन में स्थापित देश के पहले निपुण भारत निगरानी केंद्र का लोकार्पण करेंगे। आपको बता दें कि रात्रि विश्राम वो करेंगे गोरखनाथ मंदिर में। सोमवार को जनता दर्शन में फरियादियों की समस्याएं सुनेंगे और उसके बाद लखनऊ प्रस्थान वो कर जाएंगे। तो गोरखपुर पहुंच रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। आपको बता दें कई कार्यक्रमों में वो हिस्सा लेंगे और कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। बीजेपी के जन विश्वास यात्रा की शुरुआत रविवार को एक साथ अंबेडकर नगर, मथुरा, बिजनौर, झांसी, बलिया और गाजीपुर से होने जा रही है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा अंबेडकर नगर में इस यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे और इनके साथ पार्टी के प्रदेश चुनाव प्रभारी और केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर भी मौजूद रहने वाले हैं। आपको बता दें मथुरा से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यात्रा को रवाना करेंगे। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने शनिवार को यहां पार्टी मुख्यालय में बताया कि अंबेडकर नगर से शुरू होने वाली यात्रा अयोध्या, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर, सीतापुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, बाराबंकी होते हुए लखनऊ के काकोरी में समाप्त होगी। साथ ही मथुरा से यात्रा अलीगढ़, हाथरस, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, एटा, कासगंज, बदायूं, शाहजहांपुर, पीलीभीत होते हुए बरेली में खत्म हो जाएगी। तो बीजेपी जन विश्वास यात्रा निकालेगी, आपको बता दें, और जेपी नड्डा हरी झंडी इस यात्रा को दिखाएंगे। बरसों से नगरवासियों के मन में पनप रही मुराद आज पूरी हो गई है, जब सरकार की तरफ से नगरवासियों को मालिकाना हक देने की घोषणा हुई। आपको बता दें कि लालकुआं में लोगों को मालिकाना हक नहीं मिला था। क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों और क्षेत्र की जनता के लगातार प्रयासों से ये मालिकाना हक अब शहरवासियों को मिला। इस बारे में बोलते हुए क्षेत्र के विधायक नवीन चंद्र दुमका ने कहा कि प्रथम चरण में 10 लोगों को पट्टे वितरित किए जाने की तैयारी हो चुकी है। सरकार की तरफ से पट्टे मिल जाने के बाद नगरवासियों को भूमि का अधिकार मिल जाएगा। साथ ही जो अन्य सुविधाएं हैं वो भी सुलभता से मिल सकेंगी।
उधम सिंह नगर के सीमांत खटीमा में आनन फानन में मुख्यमंत्री का शिलान्यास बोर्ड लगाने के बाद पुलिस प्रशासन की निगरानी में वन विभाग की तरफ से रोड का निर्माण कराया जा रहा है। उस जमीन को लेकर गांव के ही अशोक सरकार का वन विभाग से विवाद चल रहा है और पूरा मामला हाईकोर्ट में विचाराधीन है। इस संबंध में अशोक सरकार ने सक्षम अधिकारियों से लिखित गुहार लगाई थी कि survey के बाद ही कोई भी निर्णय निर्माण कार्य कराया जाए, लेकिन वन विभाग की तरफ से पुलिस प्रशासन की उपस्थिति में जबरदस्ती रोड का निर्माण कराया जा रहा है। तस्वीरें भी आप देख सकते हैं, खटीमा का ये पूरा मामला है जहां पर वन विभाग सड़क का निर्माण करा रहा है और हाईकोर्ट में पूरा मामला विचाराधीन है। तो वन विभाग सड़क का निर्माण करा करा रहा है। खटीमा का ये पूरा मामला है जहां पर आपको बता दें पूरा मामला हाईकोर्ट में विचाराधीन है। चमोली के जोशीमठ के नीति घाटी में इन दिनों सर्दी का सितम सातवें आसमान पर पहुंच चुका है, जहां बूंद बूंद पानी पूरी तरह से फ्रीज हो चुका है। वहीं अमूमन हमेशा बहने वाला पानी इस समय पूरी तरह से जम चुका है। वहीं सड़कों पर पाला जमने की वजह से सड़क चलने लायक नहीं रह गई है। सड़क मार्ग पर ही एक तरफ पानी की बूंद बूंद जम चुकी है और दूसरी तरफ पाला ही पाला नजर आ रहा है। हालांकि इस समय यहाँ भारतीय सेना के जवान ही मौजूद हैं। आपको बता दें कि स्थानीय लोग शीतकाल में यहाँ से निचले प्रवास पर चले जाते हैं क्योंकि यहाँ सर्दी बहुत ज्यादा होती है। यही कारण है कि यहाँ शीतकाल में कोई भी नहीं रहता है। तो तस्वीरें भी आप देख सकते हैं चमोली की, जहां पर नीति घाटी में माइनस में पारा पहुंच चुका है और टॉर्चर वहां के लोग झेल रहे हैं। हालांकि आपको बता दें भारतीय सेना के जवान ही वहां पर अभी रहते हैं तैनात। ऐसे में वहां की जो आम जनता है, वहां के जो लोग हैं वो निचले इलाकों पर पहुंच जाते हैं क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा सर्द हो जाता है, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लगती है, तापमान माइनस में चला जाता है। तस्वीरों से आप ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पानी किस तरह से जम चुका है। तो इसीलिए लोगों को तमाम परेशानियां होती हैं। इसको देखते हुए लोग पहले से ही शीतकाल के लिए निचले इलाकों में पहुंच जाते हैं।
लालकुआं में अवैध खनन और अवैध परिवहन को लेकर वन विभाग पूरी तरह से सख्त हो गया है। वन विभाग की टीमें लगातार छापेमारी अभियान चला रही हैं। बीते सप्ताह में डौली रेंज की वन विभाग ने अवैध उपखनिज से लदे चार ट्रकों को सीज किया है। वन विभाग की इस कार्रवाई से अवैध खनन कारोबारियों में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं आपको बता दें कि डौली रेंज के वन क्षेत्र अधिकारी अनिल जोशी ने बताया कि शासन और प्रभागीय वन अधिकारी के आदेश अनुसार अवैध खनन और उसके परिवहन पर अंकुश लगाने के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है, जिसके चलते उनकी तरफ से ये कार्रवाई की गई है। तो लालकुआं का पूरा मामला है, जहां पर वन विभाग पूरी तरह से सख्त होता हुआ नजर आ रहा है और वन विभाग ने सख्त तेवर दिखाते हुए चार ट्रकों को सीज कर दिया है।
शासन स्तर से अवैध खनन पर कड़ी रोकथाम के चलते प्रभागी स्तर से भी हमको निर्देश प्राप्त हुए हैं। उसी के क्रम में डौली रेंज के द्वारा कड़ी जो अवैध खनन करने वाले वाहन हैं उन पर कड़ी जांच की जा रही है हर वाहन की। और इसी के क्रम में पिछले हफ्ते एक सप्ताह में डौली रेंज द्वारा चार वाहन हाईवा बड़े सीज किए गए हैं। प्राथमिक रूप से सूचना ही मिल रही है कि ये बाजपुर क्षेत्र और रामपुर क्षेत्र से ये अवैध अभियान करके वन उपज की चोरी की जा रही थी और शीघ्र ही एक हमारी डिवीज़न की दल एक तैनात है और हमारी रेंज की टीम भी तैनात है।
ऋषिकेश से दिल्ली का सफर अब बहुत आसान हो गया है। दरअसल उत्तराखंड परिवहन निगम ने ऋषिकेश से दिल्ली के लिए नॉन स्टॉप वॉल्वो बस की सेवा शुरू कर दी है, जो दिन में 12 बजे ऋषिकेश से चलकर शाम को 5 बजे दिल्ली पहुंचेगी। केवल हरिद्वार में एक स्टॉपेज बस का रखा गया है। आपको बता दें कि रात को 11 बजे वॉल्वो दिल्ली से चलकर सुबह 4 बजे ऋषिकेश पहुंचेगी और नॉन स्टॉप बस सेवा के शुरू होने से यात्रियों के समय की भी बचत होगी। आपको बता दें कि वॉल्वो का किराया आठ सौ चार रुपये रखा गया है। तो यानी कि अब ऋषिकेश से दिल्ली जाने वाले लोगों को ये बड़ी सहूलियत यहाँ पर मिलने वाली है, क्योंकि ऋषिकेश से दिल्ली का सफर अब आसान होने जा रहा है, क्योंकि नॉन स्टॉप वॉल्वो बस की सेवा जो शुरू हो चुकी है। आपको बता दें कि ये बस की जो स्टॉपेज रखा गया है सिर्फ केवल एक स्टॉपेज है जो हरिद्वार में होगा और ऐसे में आठ सौ चार रुपये बस का इस वॉल्वो का किराया रखा गया है। और इसी के साथ यहाँ पर रुकेंगे एक बहुत छोटे से ब्रेक के लिए, उसके बाद भी खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा।